हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि जब हमारे किसान भाई बीजोपचार करें तो इसके लिए कौन सी विधि अपनाएँ, कैसे उसको बीजोपचार करें?
हाँ बीज उपचार करने के लिए एक किलो सीड में कार्बेंडाजिम दो ग्राम दवा आता है तो दो ग्राम दवा को बीज में मिलाकर और उसको उपचारित करके लगा देने से फफूंदी जनित रोगों, रोग उसमें नहीं होता है। और इसके बाद अगर आप ये सही ढंग से उपचार करके लगाएँगे तो इसकी उपज भी अच्छी मिलेगी। अगर हम मकई में ये कंपोजिट किस्म का अगर हम बीज लगाते हैं तो उससे उत्पादन 60 से पैंसठ क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक होता है। और अगर हम लोग हाइब्रिड लगाते हैं तो हाइब्रिड का उत्पादन 80 से 90 क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक प्राप्त होता है।
बिल्कुल। और अगर मिट्टी चढ़ाने की बात हो तो क्या इसमें मिट्टी चढ़ाना आवश्यक होगा?
हाँ, मिट्टी चढ़ाना चाहिए। जब ये जब पौधा 25 से 30 दिन का हो जाता है उसी समय मिट्टी को चढ़ाना चाहिए। तो उससे क्या होता है कि कि पौधे में नमी बनी रहती है तो तो पौधा अच्छा होता है।
हम्म।
और उसमें वहाँ पर खरपतवार भी, मिट्टी चढ़ाने से खरपतवार भी नष्ट हो जाते हैं।
मक्के की फसल को अपने पूरे फसल अवधि में 400 से 600 मिलीमीटर पानी की आवश्यकता होती है। पानी देने की महत्वपूर्ण अवस्था पुष्पों के आने और दानों के भरने का समय होता है। ऐसे में इस बात का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि मक्के के खेत में 15 से 20 और 25 से 30 दिनों तक खरपतवार नियंत्रण और निराई गुड़ाई करनी चाहिए।
जब हम लोग मकई को जब लगाते हैं तो लगाने के एक से दो दिन के बाद एट्राजिन नामक एक दवा आती है, उसको अगर हम बीज लगाने के दो, एक से दो दिन के बाद अगर हम लोग स्प्रे कर देंगे तो उसमें खरपतवार नहीं आता है।
हम्म। और जहाँ तक बात है कि दाने पुष्ट हो और मक्का की जो फसल है वो बेहतर हो, तो इसके लिए हमारे किसान भाई क्या देखभाल करें?
उसमें समय समय पर वही खरपतवार को निकालना चाहिए। और एक हम जो खाद बताए आपको, एक जब मट्टी चढ़ाते हैं उस समय डालना चाहिए, और दूसरा जब फूल आ रहा है तो फूल आने के पहले भी खाद डालना चाहिए तो उसमें अच्छा होता है। और दूसरी है कि जब खेत का तैयारी करते हैं तो 10 से 15 टन गोबर की खाद को अंतिम जुताई के समय खेत में मिलाकर मिला मिला लेनी चाहिए अच्छी तरह, उसके बाद को बीज को लगाना चाहिए, तो उससे भी आपका ये बहुत अच्छा होता है। और दूसरा एक चीज़ और है कि झारखंड का जो मिट्टी है ये अम्लीय किस्म का है, तो यहाँ का अम्लीय में क्या होता है कि इसमें उत्पादन घट जाता है। तो इसके लिए क्या करना चाहिए कि आप पहले मिट्टी को चेक करवा लें। तो चेक करवाने से अगर वह सॉइल एसिडिटिक है, पीएच मान 5.5 से कम है, तब उसमें आप चूना का या डोलोमाइट का व्यवहार करना चाहिए। उसके लिए कि 300 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से बीज रोपने के पहले डालना चाहिए। तो चूना डालने से इसका आ, मक्का अच्छा होता है।